हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग फिट फाइन एंड हैप्पी होंगे। तो आज हम बनाएँगे घर पर फ्रेंच फ्राइज जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत ही क्रिस्पी लगती है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंच फ्राइज़ बनाने के लिए मैं यहाँ पर चार मीडियम साइज़ के आलू ले रही हूँ, जिनको कि मैंने कद्दूकस कर लिया है। आधा चम्मच चिली फ्लेक्स, छोटी हरी मिर्च एक, जिसको मैंने बारीक काट लिया है, हरा धनिया, नमक और पोहा। मैंने यहाँ पे पोहे को पीस लिया है मिक्सी में। इससे जो हमारे फ्रेंच फ्राइज़ बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे और आलू के अंदर एक बाइंडिंग आ जाएगी कि वो फैलेगा नहीं। हम आलू के अंदर धनिया, चिली फ्लेक्स और हरी मिर्च डाल देंगे। हरी मिर्च जो है वो ऑप्शनल है, आप डाल भी सकते हो, स्किप भी कर सकते हैं। टेस्ट के अकॉर्डिंग हम इसके अंदर नमक डालेंगे। आप यहाँ पे काले नमक का भी यूज़ कर सकते हैं। और चार आलू हैं तो मैं इसके अंदर चार चम्मच पोहा पाउडर डालूँगी। एक आलू के हिसाब से एक चम्मच पोहा पाउडर। ज़्यादा पोहा पाउडर डालेंगे तो जो आलू का टेस्ट है वो दब जाएगा। पोहा पाउडर डालने से जो आलू का जो मॉइस्चर है वो भी कम हो जाएगा। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने हमारे पोहा पाउडर को और सारी चीज़ों को आलू में अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब एक प्लेट के ऊपर मैं प्लास्टिक शीट रखूँगी, उसके ऊपर हम थोड़ा सा ऑयल लगाएँगे ताकि आलू उसके ऊपर चिपके ना। और हमारे आलू के मिक्सचर को हम इस प्लास्टिक शीट के ऊपर डाल देंगे ताकि हम इसको अपने अकॉर्डिंग शेप दे सकें। अब इसको हाथों की हेल्प से हम इसे प्लास्टिक शीट के ऊपर फैला लेंगे। हमने अपने आलू को शेप दे लिया, अब हम इसको चक्कू से काट लेंगे। आप इसको किसी भी शेप एंड साइज़ में बना सकते हैं, चाहे आप इसकी स्माइली बनाइए, चाहे आप इसके नगेट्स बनाइए। आपके बच्चों को और आपको जो शेप और जो साइज़ अच्छा लगता है आप इसको उसके अकॉर्डिंग कर सकते हैं। खाने में हर शेप साइज़ में बहुत ही टेस्टी लगते हैं और बहुत ही क्रिस्पी लगते हैं। हम पहले इसकी साइड्स को ट्रिम कर देंगे और अब हम इसको लंबा लंबा काट लेंगे, क्योंकि मैं इन्हें स्टिक की शेप दे रही हूँ, फ्रेंच फ्राइज़ की शेप दे रही हूँ, इसलिए। ये फ्रेंच फ्राइज़ खाने में बहुत ही क्रिस्पी लगती हैं, बहुत ही टेस्टी लगती हैं, चाहे छोटे हों चाहे बड़े हों, सबको ही ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। बच्चे स्कूल से आए, आप उनको बना के दीजिए, उन्हें बहुत पसंद आएँगी। और वैसे भी अब तो दिसंबर चल रहा है, दिसंबर की ठंड में गर्मा गर्म फ्रेंच फ्राइज़ और एक कप चाय का मिल जाए तो दिन बन जाए। तो हम अब इसे बीच में से भी काट लेंगे। अब हम एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे और हम जैसे ही हमारा तेल गरम हो जाएगा हम उसके अंदर अपनी फ्रेंच फ्राइज़ डाल देंगे। हमें बहुत ही हल्के हाथों से फ्रेंच फ्राइज़ को डालना है, नहीं तो ये टूट जाएँगे। और इन्हें थोड़ा सा दूर दूर करके डालें ताकि ये आपस में चिपके ना। ऐसे ही हम अपनी सारी फ्रेंच फ्राइज़ को जितनी भी इस बैच के अंदर आ सकती हैं उन सबको डाल देंगे।
आप एक बार घर पे ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करके देखिएगा और फिर मुझे बताइएगा कि आपको कैसी लगी। अब इनको डालने के बाद हम एक से डेढ़ मिनट तक इनको बिल्कुल टच नहीं करेंगे, नहीं तो ये टूट जाएँगी। जैसे ही एक से डेढ़ मिनट हो जाएगा, हम इसको हल्का सा हल्के हाथ से पलट कर देखेंगे कि ये थोड़ी बहुत ब्राउन होने लग गई हैं। देखिए, ये थोड़ी बहुत ब्राउन हो चुकी है। अब हम इनको पलट देंगे ताकि ये चारों तरफ़ से अच्छे से सिक जाएँ, अच्छे से क्रिस्पी हो जाएँ। हमारी जो फ्रेंच फ्राइज़ हैं वो बनकर एकदम रेडी हो गई हैं। हमें यही कलर चाहिए इसके ऊपर। जब इस पर ऐसा गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए तो हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। और इसी तरह से अब हम अपने दूसरे बैच को भी इसके अंदर फ्राई कर लेंगे। आप चाहें तो इसके अंदर ब्रेड क्रम्स भी डाल सकते हैं, पर इसके अंदर पोहा पाउडर से एक अलग ही टेस्ट और एक अलग ही क्रिस्पीनेस आती है। हमारी फ्रेंच फ्राई जो बनकर रेडी हो चुकी है, उसके ऊपर हम हल्का सा चाट मसाला डालेंगे और इसको केचप के साथ या हरी चटनी के साथ सर्व करेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और साइड में जो बेल आइकन है उसको दबाना ना भूलें, ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँच सके। Thanks for watching, bye bye.